J E E advanced twenty twenty two paper two, another memory based question, और ये क्वेश्चन था मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट से। तो इसमें हमारे पास में एक करंट कैरिंग कंडक्टर है और उसको हमने तोड़ मड़ोड़ के इस तरह का एक शेप बनाया है और हमें पता करना है कि ओ पॉइंट पे यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी है। तो ये क्वेश्चन हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे एक बच्चे ने पोस्ट किया था और वो कुछ इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, सेक्शन वाइज हम लोग इसमें सॉल्व करेंगे। हम लोग एक एक सेक्शन के लिए देखेंगे, जैसा कि इरोडोप में इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, है ना। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी इस तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे और जो मैग्नेटिक फील्ड जहाँ पर निकालने के लिए वहां पर भी इस तरह के क्वेश्चन मिलेंगे। करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड, चार्ज की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं, तो लगभग लगभग दोनों का प्रोसीजर सेम होता है। तो इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन इरोडोप में मिलेंगे। तो एक एक सेक्शन हम लोग देखते हैं। सबसे पहले इस सेक्शन को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो इसकी वजह से पॉइंट ओ पे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करेंगे बी वन, यहां से यहां तक वाले सेक्शन से, ठीक है। इसके लिए मैं बी वन बोल रहा हूं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन में जाते हैं, यहां से यहां तक, ये इस पार्ट के लिए हमें निकालने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि ये यहां से पास हो रहा है, तो इसकी वजह से कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं आएगी पॉइंट ओ पे। इस आर्क की वजह से अगर हम लोग देखें, इस आर्क की वजह से अगर हम लोग देखें तो इस आर्क की वजह से इस पॉइंट ओ पे आएगी मैग्नेटिक फील्ड, उसको हम लोग बी टू बोलेंगे। ये जो छोटा सा लेंथ है, नेक्स्ट देख रहे हैं, ये जो छोटा सा लेंथ है इसकी वजह से नहीं आएगी क्योंकि यहाँ से ये पॉइंट पास हो रहा है। उसी तरह से इसकी वजह से भी नहीं आएगी, ये भी उस पॉइंट से पास हो रहा है, तो ये ये भी हम लोग निकाल देते हैं यहाँ से, है ना। तो ये सेक्शन खत्म हो गए। यहाँ से ये वाला जो आर्क है इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड आएगी पॉइंट ओ पे, इसको हम लोग बी थ्री बोल देते हैं, ठीक है। तो मेरा जो नेट मैग्नेटिक फील्ड होगा, राइट हैंड रूल से देख लो, घुमा के अपना कर लो कर ला जो कर लो, सबका सेंस सेम ही है, तो सबका ऐड हो जाएगा B one plus B two plus B three, है ना। तो ये मेरे पास में नेट मैग्नेटिक फील्ड। अब एक एक करके हम लोग मैग्नेटिक फील्ड देखते हैं। बी वन देख लेते हैं। बी वन अगर हम लोग ध्यान से देखें, इसको मैं एक मिनट के लिए हटाता हूँ। बी वन के लिए अगर हम लोग देखें तो यहाँ से इसका जो डिस्टेंस है, this distance is L, L by two यहाँ से और एल बाई टू यहाँ से, ठीक है। ये वाला एल बाई टू है, this is L by two, तो एल हो गया लेंथ। तो हम लोग लिखते हैं क्या, mu naught I by four pi into R, four pi D जो लेंथ होता है, तो यहाँ पर लेंथ क्या है, L into sine alpha plus sine beta लिखते हैं। तो यहाँ पर देखो एक जो अल्फा है वो कितना है, यहां से अल्फा is zero, तो साइन जीरो हो गया, sine of zero degree plus sine beta, जो कि हम लोग यहां से इस एंड से ले लेंगे पॉइंट ओ पे, है ना, ये एंगल लेंगे। तो देखो ये लेंथ एल है, ये भी लेंथ एल है, तो ये एंगल पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। तो जो साइन ऑफ हम लोग यहाँ पर पैंतालीस डिग्री लिखेंगे, ठीक है। तो ये बन जाएगा mu naught I divided by four pi L into one by root two. So ये हमारे पास में बी वन आ गया, ठीक है। अनदर टर्म हम लोग देखते हैं बी टू। बी टू देखो सिंपल एक आर्क दिख रहा होगा, मैं इसको हटा देता हूं यहां से।
बी टू एक आर्क दिख रहा होगा यहां से यहां तक, तो आर्क के लिए हम लोग लिखते हैं mu naught I by four pi R. अब इसकी रेडियस कितनी है, इसकी रेडियस है एल बाई टू, तो यहां पर हम लोग लिखेंगे एल बाई टू, है ना, इनटू थीटा। थीटा कितना है इसमें, थीटा ये आर्क कितना सबटेंड कर रहा है, theta pi pi angle subtend कर रहा है। सो यहां से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, टू टू जो फोर हो जाएगा, ये बन जाएगा mu naught I divided by two L. अब अगर हम लोग यहां से बी थ्री निकालना चाहें तो बी थ्री भी बिल्कुल इसी तरह से हम लोग निकाल सकते हैं। तो बी थ्री के लिए देखो यहाँ पर ये जो लेंथ है this is L by two, है ना, this is L by two, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है this is L by two, और ये लेंथ एल बाई फोर है, मतलब यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है this is L by four हो गया। तो इसका रेडियस एल बाई फोर हो गया, इस आर्क का जो रेडियस है that is L by four, है ना। तो हम लोग लिखेंगे mu naught I divided by four pi, और रेडियस कितना है आर्क का, L by four, L by four radius हो गया, इनटू एंगल कितना सबटेंड कर रहा है ये, यहाँ से ओ से ओ पॉइंट से pi by two angle subtend कर रहा है। तो यहाँ से देखो फोर पर कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बन जाएगा mu naught I divided by pi से पाई भी कैंसिल आउट हो जाएगा two L. So effect B that is equal to B one plus B two plus B three करेंगे, तो ये बी वन करा तो B naught I upon four pi four root two four root two pi L plus, अब इन दोनों को बी टू और बी थ्री को जोड़ दिया जाए तो simple mu naught I by L हो जाएगा। तो यहाँ से इनको जोड़ दो, mu naught I divided by L common निकालना है, तो ये बन जाएगा one by four root two pi, one by four root two pi हो गया, प्लस ये वन हो गया। तो ये हमारे पास में इसका करेक्ट आंसर हो गया।